जब भी हमारे घर में कोई सब्जी नहीं होती है तो ज़्यादातर हम सूखी सब्जियां ही बनाते हैं। तो आज मैं लेकर आई हूँ बेसन की बहुत ही बढ़िया सब्जी जो राजस्थान में बहुत ही फेमस है, जिसे pitod ki sabji कहा जाता है। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि ये सब्जी घर में रखे हुए सामान से बन के तैयार होगी और ये सब्जी एकदम पनीर के जैसे सॉफ्ट बन के तैयार होगी। तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रेखा और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पे जरूर क्लिक कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो pitod ki sabji बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप बेसन ले लिया है। बेसन को मैंने पहले ही छान लिया था। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और टेस्ट के अनुसार नमक डालेंगे और आधा छोटा चम्मच मैं ले रही हूँ अजवाइन। अजवाइन को हथेलियों के बीच में रख के ऐसे मसलिए, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है इसमें। और इसी के साथ डालेंगे चुटकी भर हींग पाउडर और इसी के साथ डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। तो अब ये सारे मसाले बेसन के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम इसका घोल बनाएंगे। तो घोल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप दही ले लिया है। दही ज़्यादा खट्टा वाला यूज़ नहीं करना है, हल्का सा खट्टा दही यूज़ करना है। दही का यूज़ करने से जो हमारी कतली बनेगी ना, वो एकदम सॉफ्ट बनेगी। तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल देंगे। यहाँ पर पानी हमें एक साथ ही यूज़ नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है, क्योंकि यहाँ पर बेसन में बिल्कुल भी गांठें नहीं रहनी चाहिए। ये देखिए, मैंने यहाँ पर
आधा कप बेसन लिया है तो आधा कप ही दही लिया है और एक कप पानी लिया है। आप चाहे तो पूरा ही पानी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको दही मतलब खट्टापन नहीं पसंद है। ये देखिए, पानी को बेसन में हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसका कतली तैयार करेंगे, यानी पीतोड तैयार करेंगे।
तो बेसन को पकाने के लिए मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी है और ऐसे घोल को चलाते हुए कढ़ाई में डाल देंगे, जिससे कि तो तले में लगा होगा ना बेसन, वो सारा निकल जाएगा। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर लेंगे। बेसन के घोल को डालते वक्त हमें गैस की फ्लेम को ऑफ ही रखना है, क्योंकि अगर हम ऑन करके कढ़ाई में घोल को डालेंगे ना तो घोल डायरेक्टली उसे चिपक जाएगा। तो हमें गैस की फ्लेम को पहले ऑफ रखना है, डालने के तुरंत बाद ही इसे ऑन कर देना है।
और इसे पकाते वक्त गैस की फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है और इसे लगातार चलाते हुए हमें पकाना है, बिल्कुल भी स्टॉप नहीं करना है, नहीं तो इसमें गुठलियाँ पड़नी शुरू हो जाएगी।
तो ये थोड़ी देर में ऐसा गाढ़ा होना लगेगा। ये देखिए, एकदम से गाढ़ा हो गया है। इसे पाँच से छः मिनट तक हमें पकाना है। तो इसे हमें बहुत ज़्यादा भी गाढ़ा नहीं करना है, नहीं तो जो इसके पीतोड बनेंगे ना वो बहुत ज़्यादा सख्त बनेंगे और सब्जी हमारी इतनी अच्छी नहीं बनेगी। तो ये देखिए, हमारा घोल में ऐसा गाढ़ा हो चुका है और इसे मतलब पकाना तब तक है जब तक कि इसका तला ना छोड़ दे, मतलब कि जैसे सब्जी हमारा घी छोड़ देती है ना, ये देखिए चिपकना ऐसे बंद हो जाएगा, तब तक हमें इसे पकाना है। लगभग पाँच से छः मिनट तक इसे पकाना है हमें। तो ये देखिए, गोल गाढ़ा हो गया है। ये देखिए, इससे ज़्यादा हम पकाएंगे ना तो घोल मतलब नीचे चिपकना शुरू हो जाएगा। तो हम इस टाइम पर गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे।
और इस घोल को जल्दी ही हमें प्लेट में निकालना है, क्योंकि ये बहुत जल्दी ही ठंडा होकर जमने लगता है। तो इसे हमें प्लेट में निकाल लेना है। ये देखिए प्लेट में हमें घी या ये ऑयल मतलब अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि घोल डालने के बाद ये नहीं चिपकेगा। इसी तरह से मैंने सारे घोल को मतलब प्लेट में निकाल लिया है। अब इसे चम्मच की सहायता से हमें फैला देना है और इसे ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। तो मैंने इसे देख लीजिए इस तरह से फैलाया है और ये बिल्कुल भी ऐसे चिपक नहीं रहा है, हल्का सा चिपकता है तो चलेगा। तो ये देखिए मैंने इसे फैला दिया है और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और बाद में इसके पितोड़ काट के तैयार करेंगे। तो अब हम इसके लिए एक सूखा सा मसाला तैयार करेंगे
जिसका यूज़ हम ग्रेवी में करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैंने गैस पर एक तवा रख दिया है और इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच जीरा और इसी के साथ डालेंगे एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया और एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ सौंफ और दो डाल रही हूँ साबुत लाल मिर्ची और छः से सात डालेंगे काली मिर्ची। और गैस की फ्लेम को लो रखते हुए इस मसाला हमें भून लेना, मतलब हल्का सा इसको भुनना है, बस इसकी स्मेल आनी चाहिए, बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। मतलब जब ये मसाला पक जाएगा ना तो इसकी खुशबू से आपको मालूम चल जाएगा कि हमारा मसाला एकदम परफेक्ट है। और ये मतलब सब्जी हम ट्रेडिशनल तरीके से बना रहे हैं तो ये मसाला आप ज़रूर डालिएगा। तो ये देखिए हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसको गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे एक कटोरी में निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने इसे निकाल लिया है। तो अब हम सारे मसाले को हमाम दस्ते में डाल देंगे और इसको हल्का सा कूट लेंगे। ये हमें हल्का दरदरा मसाला तैयार करना है, इससे मतलब सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आने वाला है। मतलब अगर आप ये सब्जी बना रहे हैं ना तो आप इस तरह से मसाला ज़रूर बनाइएगा। तो ये देखिए मैंने हल्का सा दरदरा सा मसाला बना के तैयार कर लिया है। आप चाहे तो मिक्सी में पीस सकते हैं, लेकिन इसमें इसका टेस्ट हल्का दरदरा अच्छा आता है। तो अब हम इसके लिए ग्रेवी तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी दही ले लिया है, दही हल्का सा खट्टा यूज़ लिया है और इसमें डाल रही हूँ मैं दो चम्मच बेसन। तो यहाँ पर जो कड़ी का मसाला तैयार करें हैं उसी तरह से करेंगे। तो आधा छोटा चम्मच डाल रही हूँ हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच रेगुलर मिर्ची डाल रही हूँ और आधा छोटा चम्मच डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्ची। और इसी के साथ डालेंगे टेस्ट के अनुसार नमक और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें अभी पानी नहीं डालेंगे, इसमें मतलब गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। ये अच्छे से एक बार मिक्स कर लीजिए। तो ये देखिए सारे मसालों को हमने दही में अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब यहाँ पर हम डाल रहे हैं एक कप पानी और पानी को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पितोड़ की सब्जी में जो ग्रेवी तैयार की जाती है ना वो मतलब ज़्यादा गाढ़ी नहीं होती। तो ये देखिए बन के तैयार है। तो अब हम गैस पर एक कढ़ाई रख देंगे और उसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच घी। जी हाँ, ये सब्जी पूरी घी में ही तैयार की जाती है, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपको घी यूज़ नहीं करना है तो आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो घी हमारा गर्म हो चुका है। तो अब इसमें डालेंगे एक साबुत लाल मिर्ची और इसी के साथ डालेंगे आधा छोटा चम्मच राई। राई को हमें हल्का सा चटकने देना है, उसके बाद ही कुछ मसाले डालने हैं। तो इसी के साथ हम डालेंगे।
दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची और जो हमने मसाला कूट के रखा था ना, वो डालेंगे दो बड़ा चम्मच। इससे मतलब टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और इसी के साथ हम डालेंगे थोड़ा सा हींग का पाउडर और एक छोटा चम्मच डालेंगे अदरक, जिसे मैंने ग्रेट कर लिया था। और इन्हें अच्छे से चला देंगे। गैस की फ्लेम को एकदम लो ही रखना है। तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ जिससे कि हमारे मसाले जले ना। और इस सब्जी में हमने लहसुन, प्याज, टमाटर का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। जो सामान आसानी से घर में मिल जाते हैं ना, उसी सामान से ये सब्जी बनके तैयार होगी। तो इसी तरह से हमें एक से दो मिनट के लिए मसालों को तेल में भून लेना है। तो ये देखिए मसालों ने ऑयल भी ऐसे छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे बेसन और जो दही का घोल तैयार किया था ना वो वाला। तो गैस की फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है अभी और इसे कंटिन्यू चलाते रहना है, क्योंकि यहाँ पर हम दही का यूज़ कर रहे हैं। तो आप कोई भी सब्जी दही की बनाए तो इसे कंटिन्यू चलाते रहें, क्योंकि हम इसे कंटिन्यू नहीं चलाएंगे तो दही हमारा फट जाएगा और हमारी ग्रेवी अच्छी नहीं बनेगी। तो इसे एक उबाल आने तक हमें कंटिन्यू चलाना है। तो ये देखिए यहाँ पर एक उबाल आ चुका है। और अगर आपको इस टाइम पानी कम लगे तो आप पानी यूज़ कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर हमें पितोड़ तैयार करने हैं। तो ये देखिए एकदम से ठंडे हो चुके हैं। तो अब हम इसे काट लेंगे। आप इसे कोई भी शेप में काट सकते हैं, डायमंड काट सकते हैं या फिर स्क्वायर भी काट सकते हैं। और ये देखिए बहुत ही आसानी से निकल रहे हैं। देखिए नीचे बिल्कुल भी नहीं चिपका है। ये देखिए एकदम सॉफ्ट पनीर की तरह बनके तैयार हो चुके हैं। तो इसी तरह से हम सारे पितोड़ को निकाल लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से ये निकल गए हैं। तो कढ़ी में हमारा अच्छे से उबाल आ गया है और कढ़ी हमारी लगभग पक चुकी है। तो अब हम इसमें सारे पितोड़ डालेंगे और डालते वक्त बहुत ध्यान से डालेंगे क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। तो इसे हम एक एक करके डालेंगे। तो ये देखिए हमने सारे पितोड़ को इसमें डाल दिया है और इसे हमें ढक के पाँच मिनट के लिए लगभग पका देना है। तो यहाँ सब्जी को हमने पाँच मिनट के लिए पका दिया है और ये आप देख सकते हैं पितोड़ देखिए बिल्कुल भी नहीं टूटे हैं, एकदम बहुत ही सॉफ्ट से एकदम पनीर की तरह दिख रहे हैं। तो कोई देखेगा ना तो सोचेगा कि ये पनीर की सब्जी है। तो अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सी डालेंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी आप ज़रूर डालिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है और पितोड़ आप देख सकते हैं एकदम कतली की तरह मतलब बन के तैयार हो चुका है। तो अब हम गैस को ऑफ कर लेंगे, हमारी सब्जी बनके तैयार है। ये लीजिए एकदम परफेक्ट, एकदम पारंपरिक तरीके से pitod ki sabji बनके तैयार है। इसे आप रोटी के साथ, पराठे के साथ या फिर चावल के साथ खा सकते हैं। अगर ये सब्जी बनाने का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए रेसिपी के साथ। धन्यवाद।